गुलबर्गा डिस्टिक्ट तालुका चितापूर में कॉंग्रेस लीडर जहूर खान एंटीम की जानिब से प्रियांग खरगे सेवा केंद्र ओपन किया गया है जिसका इन्योगरेशन खुद प्रियांग करगे के हाथों हुआ है इस मौके पर प्रियांग खरगे के साथ वारी ब्लोक प्रिसिडेंट और वारी चितापूर और आसपास के तमाम कॉंगरेस लीडर्स यहां मौजूद थे जाउर खान एंट टीम ने प्रियांग खरगे का ग्रैंड वेलकम किया और प्रियांग खरगे ने सेवा केंद्र का इनोगरेशन कर जाउर खान एंट टीम को मुबारक बात पेश की है प्रियांग खर्गे सेवा केंद्र के जरीए वोटर आईडी कार्ट, पैन कार्ट, ड्राइविंग लैसंस, स्कॉलर्शिप, कम्प्यूटर ट्रेनिंग, महिलाओं के लिए टेलरिंग कोर्स और दीगर गौर्णेमेंट स्कीम्स के फाइदे अवाम तक पहुंचाये जाएंगे चितापूर के आवाम प्रियांग खर्गे सेवा केंद्र को विजिट कर तमाम फाइदे हासिल कर सकती है मजीद जानकारी के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें झाल, झाल, तक जरूर देखें आज वाडी में प्रियांग खर्गे सेवा केंद्र का उद्गाटन हुआ जिसका उद्गाटन हमारे हरदिल अजीज नेता चितापुर के शासक एमेले सनमाने श्री प्रियांग खर्गे साब ने किया यह जहूर भाई एंड ग्रुप की जानिब से उनकी तरफ से एक इनिशेटिव है कि वाडी शहर में जितने भी गवर्नमेंट के डॉकिमेंट होते हैं जैसे के वोटर अइडी हो गया ड्राइविंग लाइसेंस हो गया आपका पैंकार्ड हो गया और बर्थ सर्डिफिकेट डेथ सर्डिफिकेट ऐसे जो डॉकिमेंट्स जो जो ज़रूरी डॉक्यमेंट्स होते हैं वो डॉक्यमेंट्स का यहां पर अप्लिकेशन डाला जाएगा यहां पर अप्लिकेशन डाला जाएगा और साथी साथ जब तक वो डॉक्यमेंट्स बन करके नहीं आते continuous process उसके उपर जारी रहेगा fully जब document बन करके आ जाएगा तो उसको भी submit करने का काम beneficaries को पहुंचाने का काम ये केंदर से होगा सिर्फ documents की बात नहीं है जितने भी students वाड़ी शहर में पढ़ रहे हैं और आसपास के villages में गाओं में पढ़ रहे हैं उनके scholarships को यहां से apply किया जाएगा और ये भी notice किया जाएगा कि वो procedure कहां तक पहुंचा है process हुआ या नहीं हुआ है और sanction हुआ है या नहीं हुआ है scholarship ये काम यहां पर देखा जाएगा साथी साथ प्रियांग खरगे सेवा केंदर का ये भी एक intention है ये भी एक उद्देश है कि आगे आने वाले दिनों में computer training यहां से दी जाएगी जो 10-12 पास के लड़के हैं उन्हें computer training दी जाएगी साथी साथ जो bachelor degrees कर लेते हैं soft skills जिसको चाहिए होते हैं जैसे MS Excel हो गया आपका word हो गया ये तमाम तर चीजें जो computer related होती हैं उसको भी यहां से सेवा के अंदर से वो facilities उनको महाया करवाए जाएगी खास तोर पर लेडिस के लिए tailoring center का निखाद अमल में आएगा tailoring center यहां पर डाला जाएगा जिसमें खवातीन को ladies को tailoring की training दी जाएगी और इसके साथ आगे आने वाले दिनों में जो भी schemes government के रहेंगी खास तोर पर रोजगार को ले करके जिस तरह से आज का एक fresh notification है मतलब अभी जो running में notification है वो करनाटा का state police में police constable के jobs का अभी application ongoing है तो वैसे applications जो नوجवानों को रोजगार देंगे वो application से आपर डाले जाएंगे और पूरी ये कोशिश की जाएगी कि उस position पे उस post पे जो हमारे पास से apply होगा जो candidate जिसने apply किया होगा वो candidate का selection हो जाए ये कोशिश हमारी रहेगी साथी साथ जैसे कि आप जानते हैं वाड़ी शेहर पिछड़ा हिलाखा है यहाँ पर blue collar jobs की बहुत ज्यादा requirement है mobile training center यहाँ पर आएगा mobile training यहाँ पर दी जाएगी fork lift के training यहाँ पर दी जाएगी यहाने कि जितने भी blue collar के trainings होंगे blue collar jobs के लिए जो requirement रहेंगे वो requirement को प्रियांखर के सेवा केंदर के जानिब से मोहिया करवाई जाएगी यहाँ से उन्हें initiative लेकर गे इसको promote किया जाएगा इतना ही नहीं जब भी कोई scheme आएगी इसका awareness भी चलाया जाएगा प्रियांखर के सेवा केंदर के office bearers ने यह सोचा है कि जब भी कोई scheme लाउंच होगी जब भी कोई recruitment drive आएगा इसका logo में awareness campaign करें ताकि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा पता चले और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको apply कर सके आप जानते हैं देश में भुकमरी के हालात हैं बेरोजगारी के हालात है तो प्रियांग घर के सेवा केंदर एक office नहीं बलके एक mission है भारते जनता पार्टी के खिलाफ लड़ने के लिए प्रियांग घर के सेवा केंदर एक mission है रोजगार को पूरा करने के लिए प्रियांग घर के सेवा केंदर एक mission है जो प्रियांग खर्गे खुद करना चाहते हैं प्रियांग खर्गे चितापुर डेवलेपमेंट करना चाहते हैं चितापुर मतशेतर के साथ में गुलबर का डिस्टिक का डेवलेपमेंट करना चाहते हैं स्टेट का करना चाहते हैं तो उसी का एक हिस्सा प्रियांग खर्ग साथ हमारे आफिस आए और उन्होंने उद्गाटन किया इस वीडियो के माध्यम से हम उनका तहदिल से शुक्रियादा करते हैं साती साथ हमारे टीम का जिन्होंने इस आफिस को एस्टैबलिश करने में हिस्सा लिया जैसे के जहूर खान साहब है जुबेर साहब मुहमद जु मैं यही उमिद करता हूँ जिटने लोग यहाँ पर आएं वो उतने ही लोग अपलिकेशन भी यहां पर लाएंगे और ज्यादा से ज्यादा को इसका पैढ़ा पहुंचने का काम करेंगे